नमस्कार, ई SLATE में आप सभी का स्वागत है। आज के हमारे वीडियो में हम पढ़ेंगे Charles Osgood का communucationmodel. Communucationmodel की सीरीज़ में जो अगला मॉडल है वो Charles Osgood का मॉडल है, जो कि 1954 में उन्होंने दिया था। Charles Osgood का मॉडल जो था वो पहले वाले मॉडल से थोड़ा डिफरेंट था। ऑसगुड का जो मॉडल था वो पहले जो उसके पहले जो मॉडल्स दिए गए थे उनसे थोड़ा डिफरेंट थे। इसके पहले जो मॉडल दिए गए थे वो लीनियर फॉर्म में थे, यानी कि रेखीय प्रक्रिया में थे। लेकिन Charles Osgood का जो मॉडल था वो सर्कुलर फॉर्म में था, यानी कि चक्रीय प्रक्रिया में था, जिसमें ये बताया गया था कि जो संचार की प्रक्रिया है या कम्युनिकेशन का जो प्रोसेस है वो निरंतर चलता रहता है सर्कुलर फॉर्मेट में। एक टाइम जब कोई सेंडर होता है वो अपना मैसेज देता है रिसीवर को, दूसरे टाइम पर रिसीवर जब उसका फीडबैक देता है, यानी कि उसके बारे में कुछ भी अपनी व्याख्या करता है, उसके बारे में कुछ भी अपनी राय देता है, वो उस टाइम पर सेंडर हो जाता है और जो सेंडर पहले था वो रिसीवर हो जाता है, और इस तरह से ये सर्कुलर फॉर्म में प्रोसेस चलता रहता है। जो मेन थीम थी Charles Osgood के मॉडल की वो यही थी। इसके बाद जो एक नई चीज़ थी Charles Osgood के मॉडल में जो पहले वाले मॉडल्स में नहीं थी, वो था उन्होंने तीन नए टर्म दिए थे अपने मॉडल में, that is encoder, decoder and interpreter. उनके मॉडल को समझने से पहले हमको इन तीनों टर्म्स को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एनकोडर, डीकोडर और इंटरप्रिटेटर। बहुत सिंपल लैंग्वेज में मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू इसको समझाऊंगी। एनकोडर का मतलब होता है अपनी भाषा में या जिस तरीके से हमको बहुत आसानी से चीज़ समझ आ जाए उस तरीके से हम चीज़ों को एनकोड करते हैं, ग्रहण करते हैं और रिसीवर को ध्यान में रखते हुए उन चीज़ों को उस तरीके से रिसीवर को बताना चाहते हैं या बत-, बता सकते हैं जिस तरीके से रिसीवर को आसानी से वो समझ आ जाए। कंफ्यूजन वाला है थोड़ा सा, बहुत और सिंपल लैंग्वेज में मैं आपको समझाती हूँ। जैसे मान लीजिए मुझे स्टूडेंट्स को ऑसगुड के संचार सिद्धांत के बारे में बताना है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगी, ऑसगुड का संचार सिद्धांत डिफरेंट बुक में दे रखा है, ठीक है। मैं चाहूँ तो बुक की रीडिंग लगा सकती हूँ, मैं चाहूँ तो इंग्लिश में फराटे से बोल सकती हूँ, लेकिन मैं क्या करूँगी, सबसे पहले मैं अपने मन में इस चीज़ को एनकोड करूँगी, अपने मन में इस चीज़ को सोचूंगी कि किस तरह से आसानी से बच्चों को ऑसगुड मॉडल मैं समझा सकती हूँ। तो जो भी मेन मॉडल है उसको मैं पढ़कर स्टूडेंट्स को ध्यान में रखकर, यानी अपने रिसीवर को ध्यान में रखकर उन चीज़ों को निकालूंगी या उस तरीके से उस चीज़ को चेंज करने की कोशिश करूंगी रिसीवर की भाषा के अकॉर्डिंग या रिसीवर के समझने के तरीके के अकॉर्डिंग कि किस तरह से मेरे रिसीवर को वो अच्छी तरह से समझ आ जाए। तो जो मेन मैसेज है मेरा, उसको मैं रिसीवर को आसानी से समझाने के लायक बनाने के लिए एनकोड करूंगी, यानी कि कुछ आ, उसमें कन्वर्ट करूंगी। कन्वर्ट मतलब मैं ऑसगुड का मॉडल नहीं चेंज कर दूंगी, लेकिन अपने तरीके को रिसीवर के अकॉर्डिंग बनाने के लिए कुछ शब्दों का या लैंग्वेज का मैं ध्यान रखूंगी। तो वो प्रक्रिया कहलाएगी एनकोडर, एनकोडिंग। और जो एनकोड करेगा यानी कि जो सेंडर होगा, यानी इस टाइम मैं हूँ तो मैं क्या कहलाऊंगी, एनकोडर। दूसरा जो होगा टर्म, दूसरा टर्म जो उन्होंने दिया वो होता है डिकोडर। डिकोडर में क्या होता है कि जब हम किसी से कुछ बात सुनते हैं, हम रिसीवर हैं उस टाइम पर, मैं रिसीवर हूँ, मैं जब किसी से कुछ बात सुनती हूँ तो मैं क्या करती हूँ, उस बात को सेम टू सेम उसी फॉर्म में नहीं लेती, बल्कि उस फॉर्म में लेती हूँ जिसमें मैं आसानी से समझ सकूँ। फॉर एग्जांपल, अगर मान लीजिए मेरी फर्स्ट लैंग्वेज हिंदी है, मैं हिंदी को बहुत अच्छे से समझ सकती हूँ, इंग्लिश मुझे आती है लेकिन हिंदी जितनी नहीं, तो अगर कोई मुझे इंग्लिश में बात करेगा तो मैं क्या करूँगी, पहले उन वर्ड्स का ट्रांसलेशन अपने मन में करूँगी और फिर उस चीज़ को समझूंगी, यानी कि उनके द्वारा कहे गए शब्दों को जो कि एक साइन के फॉर्म में थे, प्रतीक के फॉर्म में थे, उनको मैं कन्वर्ट करके अपने अकॉर्डिंग बनाऊंगी, यानी मैं संदेश को या मैसेज को अपने अनुसार डीकोड करूंगी। तो वो टर्म होती है डिकोडर। और डीकोड करने वाला जो व्यक्ति होता है वो रिसीवर होता है और इनकी भाषा में, ऑसगुड की भाषा में डिकोडर होता है। तीसरी जो इम्पोर्टेंट टर्म है वो है इंटरप्रिटेटर। इंटरप्रिटेटर मतलब चीज़ों की व्याख्या करना। जैसे मैंने किसी चीज़ को एनकोड किया रिसीवर को देने के लिए, फिर उसकी व्याख्या की और रिसीवर ने उसको अपने अनुसार डिकोड कर लिया, फिर उसकी व्याख्या की और फिर उसके जवाब में जो भी उसको कहना था उसको अपने मन में एनकोड किया, एनकोड करके उसे भेजा और फिर जो पहले सेंडर था उसने उसकी बात को अपने अनुसार डिकोड किया, यानी कि अपने शब्दों में डिकोड कर लिया। ठीक है, इसको हम जैसे एक बहुत सिंपल फॉर्म में ट्रांसलेटर की चीज़ भी समझ सकते हैं। जैसे जब भी किसी को कुछ चीज़ समझ में नहीं आती, मान लीजिए दो लैंग्वेज का डिफ्रेंसिएशन होता है किसी दो व्यक्तियों के बीच में, तो एक ट्रांसलेटर रखते हैं, तो वो ट्रांसलेटर को हम एनकोडिंग या डिकोडिंग के प्रोसेस, एनकोडिंग और डिकोडिंग के प्रोसेस से समझ सकते हैं कि हमें वो चीज़ आसानी से समझ आ जाए, इसके लिए हमने एक ट्रांसलेटर रखा। और इस वाले फॉर्मूले में या इस वाले मॉडल में हम अगर हम देखें तो कोई भी चीज़ हमें आसानी से हम समझा सकें दूसरे को, उसके लिए हम उसको एनकोड करेंगे उसकी भाषा में, उसके अकॉर्डिंग, उसके माइंडसेट के अनुसार। अगर मुझे मान लीजिए फोर्थ क्लास के बच्चे को पढ़ाना है तो मैं अलग तरीके से पढ़ाऊंगी, अगर मुझे ग्रेजुएशन के बच्चों को पढ़ाना है तो मैं थोड़ा अपना लेवल ऊपर करके थोड़ा और अच्छे से पढ़ाऊंगी, और मुझे अगर पीजी के बच्चे, पोस्ट ग्रेजुएशन के बच्चे या पीएचडी लेवल के बच्चों को पढ़ाना है तो मैं थोड़ा और जो है डिटेल में जाकर उसको समझाऊंगी। यानी कि मैं अपने मन में पहले इस चीज़ को डिसाइड करूंगी कि मेरा रिसीवर कौन है, उसके अनुसार जो भी मैसेज है, मैसेज तो न्यूट्रल है, मैसेज तो बना जो ऑसगुड का मॉडल है वही समझाऊंगी, लेकिन मेरे समझाने के तरीके में मेरे रिसीवर के अकॉर्डिंग फ़र्क आएगा और उस तरीके को मैं रिसीवर के अकॉर्डिंग एनकोड करूंगी। और रिसीवर जो है, जो भी रिसीवर होगा, अगर फोर्थ क्लास का कोई बच्चा होगा तो वो उसके हिसाब से डिकोड करेगा मेरे मैसेज को, अगर ग्रेजुएशन लेवल का कोई बच्चा होगा वो उसके हिसाब से डिकोड करेगा मेरे मेरे मैसेज को, और अगर पीएचडी लेवल के कोई स्टूडेंट्स होंगे तो वो उस हिसाब से डिकोड करेंगे मेरे मैसेज को। इस तरह से ये प्रोसेस चलता रहेगा। इसके बाद ये बताया गया कि जो ऑसगुड का संचार सिद्धांत था, संचार प्रारूप था या ऑसगुड का जो कम्युनिकेशन मॉडल था, वो स्पेशली इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन के था, कम्युनिकेशन के लिए था। इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन मतलब जब दो या दो से ज़्यादा व्यक्तियों के बीच में कम्युनिकेशन होता है, दो या दो से ज़्यादा व्यक्ति किसी आइडिया को, किसी नॉलेज को आपस में शेयर करते हैं, उसको इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन कहते हैं। तो वो पर्सनली, क्योंकि दो, एक सेंडर की ज़रूरत थी, एक रिसीवर की ज़रूरत थी, इसलिए इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन में सबसे ज़्यादा स्पेशली उसके लिए बनाया गया था। इसके बाद उन्होंने बताया कि ये जो कम्युनिकेशन का प्रोसेस होता है वो हमेशा चलता रहता है, यानी कि एक टाइम पर जब सेंडर, एक टाइम पर एक व्यक्ति सेंडर होता है, दूसरे टाइम पर वही व्यक्ति रिसीवर होता है, जब उसको पहले वाले सेंडर की कही गई बातों का रिप्लाई देना होता है। ठीक है, जैसे मान लीजिए मैं आपको मैसेज दे रही हूँ, इस टाइम मैं सेंडर हूँ, आपने समझ लिया, आपको कहीं कंफ्यूजन लगा, आपने उसका मुझे फीडबैक दिया, नेक्स्ट टाइम पे आप सेंडर हो जाएंगे और उस फीडबैक को लेने वाली मैं रिसीवर हो जाऊंगी, और इस तरह से ये प्रोसेस जो है चलता रहेगा। तो ये मेन कॉन्सेप्ट था Charles Osgood के मॉडल का। अब हम सीधे मॉडल पर आते हैं, ये पूरा समझाने के लिए था। मॉडल में क्या था कि कोई भी मैसेज है, ये होता है सेंडर और ये होता है रिसीवर एक टाइम पे, ठीक है, बाद में ये इंटरचेंज होते रहते हैं। तो कोई भी मैसेज है, सबसे पहले जो भी सेंडर है उसको वो डीकोड करता है, डीकोड करता है मतलब अपनी लैंग्वेज में समझता है, उसकी फिर व्याख्या करता है और फिर उसको रिसीवर को आसानी से समझ आ सकने वाली लैंग्वेज में एनकोड करता है। उस मैसेज को रिसीवर अपनी भाषा में डिकोड करता है, उसकी व्याख्या करता है और फिर जब उसको फीडबैक देना होता है सेंडर को वापस, तो वो सेंडर जो उस टाइम पे, पहले वाले टाइम पे सेंडर था, अब रिसीवर हो जाएगा, उसकी भाषा में या उसको सही तरीके से समझ आ सकने वाली भाषा में एनकोड करता है और फिर उसको भेजता है। फिर ये रिसीवर बन जाता है और फिर वो अपने अनुसार उसको डिकोड करता है, यानी कि कन्वर्ट करता है अपने समझने योग्य, और इस तरह से ही पूरा प्रोसेस चलता रहता है। एक बहुत डेली यूज़ में काम आने वाले एग्जाम्पल से अगर हम ऑसगुड के मॉडल को समझें, जिससे आप आसानी से हमेशा याद भी रख सकते हैं। ये आप आ, मतलब एग्ज़ाम कॉपी में नहीं लिखना चाहते तो नहीं लिखें, लेकिन अगर समझना है आपको, मतलब कॉन्सेप्ट अगर समझना है, रटना नहीं है, क्योंकि ये रटने की चीज़ें हैं ही नहीं, ये एक साइकोलॉजी पर डिपेंड है सारे मॉडल्स, तो आपको समझने की बहुत ज़्यादा चीज़ें हैं। इसलिए अगर नॉर्मल वे में अगर मैं आपको ये समझाऊँ तो डेली रूटीन में जैसे मान लीजिए कि हमारे घर पे कोई गेस्ट आते हैं, तो हम अपनी मेड को या अपने सर्वेंट को उनसे बोलते हैं, मेड को बोलते हैं उनके लिए चाय लाने के लिए, ठीक है। तो सबसे पहले क्या होता है, कोई गेस्ट आया, हमने अपने दिमाग में, अपने मन में इस मैसेज को एनकोड किया। पहले हम सोचेंगे, नैनो सेकंड के लिए ही सोचें, लेकिन सोचेंगे कि हमें इनको चाय पिलानी है और हमें हमारी मेड से या हमारे सर्वेंट से कहना है कि इनके लिए चाय लाई लाओ, ठीक है। तो हमने क्या किया, उस मैसेज को अपने अकॉर्डिंग डिकोड किया। यानी मान लीजिए मैं इंग्लिश बोलती हूँ ज़्यादा, कोई भी पर्सन है जो ज़्यादा इंग्लिश बोलता है तो वो अपनी लैंग्वेज में उसको डिकोड करेगा कि please bring a cup of tea for him, ठीक है। अब उस फिर वो ये सोचेगा, उसकी व्याख्या करेगा, फिर वो सोचेगा यार मेरे मेड को तो ये इंग्लिश नहीं आती, तो मैं उसको कैसे बताऊं कि वो मेरे मैसेज को जल्दी से समझ जाए। तो वो उस जो ट्रांस जो सेंटेंस है जो उसने मन में अपने समझने के लिए डिकोड किया था, उसको वो मेड को समझाने के लिए एनकोड करेगा, यानी उसकी ट्रांसलेशन करेगा कि मेड को मुझे ये कहना है कि इनके लिए एक कप चाय लेकर आओ। फिर ये उसकी लैंग्वेज में, यानी रिसीवर को बहुत आसानी से समझ आ जाए उस लैंग्वेज में उसने एनकोड किया। उस मैसेज को जो भी मेड है या जो भी सर्वेंट है उसने अपनी लैंग्वेज में वो जिस भी तरीके से समझ सकते हैं उसका, उसमें उन्होंने उस चीज़ को समझा। हो सकता है उन्होंने इंग्लिश में बोला और उनको इंग्लिश आती है लेकिन बहुत ज़्यादा फ्लुएंट नहीं आती है। पहले उनको जो भी बोला है उसको एक बार अपने मन में रिकॉल करना होता है कि होता है ना कभी कभी जैसे हमको बहुत अच्छी इंग्लिश नहीं आती है या कोई भी लैंग्वेज है जो हमें बहुत अच्छी नहीं आती है, लेकिन हाँ उसका ट्रांसलेशन हमें आता है, कोई कह रहा है तो हमें समझ आ जाती है। तो उस टाइम हम क्या करते हैं कि कोई भी बोल रहा है तो पहले अपने मन में चाहे नैनो सेकंड के लिए ही करें उस चीज़ को रिकॉल करते हैं कि इन्होंने क्या कहा, यानी कि उस चीज़ को कन्वर्ट करते हैं हम अपने अकॉर्डिंग डिकोड करते हैं। फिर उसका इंटरप्रिटेशन किया मेड ने, उसकी व्याख्या की और फिर उसका जो भी रिप्लाई था कि जी सर लाई या okay I will come with a cup of tea, तो वो उसने अपनी लैंग्वेज जो भी रिसीवर की लैंग्वेज थी, अब उस टाइम पर जो भी पर्सन था, जो होस्ट था जिसने चाय मंगाई थी, वो कौन हो गया, रिसीवर हो गया, और सेंडर कौन हो गया, वो मेड या सर्वेंट हो गया जिसने वापस से रिसीवर की को आसानी से समझ आने योग्य मैसेज में उस चीज़ को कन्वर्ट किया और इस तरह से ये प्रोसेस चलता रहा। ये बहुत बारीक चीज़ होती हैं जिस पे हम कभी ध्यान नहीं देते, लेकिन साइकोलॉजिकली अगर हम देखें तो ये होता है। अगर आप बहुत अच्छे से सोच कर विचार करेंगे कि अगर मान लीजिए मुझे ये तुम्हें पढ़ाना है, ऑस्गुड मॉडल स्टूडेंट्स को पढ़ाना है, तो सबसे पहले मुझे उस चीज़ को समझना होगा और मैं उस चीज़ को अलग तरीके से समझूंगी, आप उस चीज़ को अलग तरीके से समझेंगे, थर्ड पर्सन उस चीज़ को अलग तरीके से समझेगा। ऑस्गुड का मॉडल तो वही रहेगा, लेकिन ये जो चीज़ों को समझने का तरीका है बस यही एनकोडिंग और डिकोडिंग है। चीज़ों को दूसरों को समझाने के लिए बनाया जाने वाला तरीका एनकोडिंग है और चीज़ों को दूसरों से ली गई चीज़ों को खुद समझने योग्य बनाना डिकोडिंग है। और बीच में जो भी एक स्टेज आती है वो इंटरप्रिटेशन की आती है और इस तरह से कम्युनिकेशन का ये प्रोसेस चलता रहता है। तो बहुत सरल शब्दों में अगर हम देखें तो कम्युनिकेशन का प्रोसेस यही रहता है। तो Charles Osgood का मॉडल मुझे लगता है सभी को समझ आ गया होगा और अगर आप चाहें तो इनको नोट कर सकते हैं अपनी नोटबुक में और इसके जो भी पॉइंट्स हैं उसके अनुसार ही आप नोट्स बना सकते हैं। और आपको अगर पीडीएफ फॉर्मेट में इसके नोट्स चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। इसके अलावा इसकी जो लिमिटेशन है, ये सब Charles Osgood के मॉडल के बारे में था। इसकी जो लिमिटेशन है वो ये है कि चार्ल्स Charles Osgood ने मास कम्युनिकेशन का कहीं जिक्र नहीं किया, उन्होंने सिर्फ इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन पर ही ज़्यादा जोर दिया। और दूसरी बात, Charles Osgood ने हमेशा ये बताया कि जो सेंडर और रिसीवर होते हैं वो इक्वल होते हैं और रेसिप्रोकल होते हैं, यानी एक टाइम पर सेंडर जो है, एक व्यक्ति सेंडर होता है वही दूसरे टाइम पर रिसीवर हो जाता है, लेकिन सेंडर और रिसीवर के अनइक्वल होने के प्रोसेस में या अनइक्वल होने की स्थिति में जब फीडबैक की कहीं कोई संभावना नहीं हो, सिर्फ सेंडर ही रिसीवर तक चीज़ों को पहुंचा पा रहा है, उस स्थिति में कम्युनिकेशन प्रोसेस कैसा होगा वो इस बात को नहीं समझा सके। आगे जो भी और रिसर्चर आए उन्होंने इस बात को समझाया, जो हम आगे के मॉडल्स में पढ़ेंगे। अगर आपको अच्छी तरह समझ आया तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझे बताएं, मेरे वीडियो को लाइक करें। अगर नहीं समझ आया तो कहाँ पर दिक्कत है, क्या डाउट है वो भी मुझे बताएं। मैं अपने पढ़ाने के तरीके में और क्या इम्प्रूवमेंट कर सकती हूँ वो भी मुझे बताएं। इसके अलावा अगर आपको नोट्स चाहिए तो भी मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, हमारे चैनल E SLATE को सब्सक्राइब करें। Thank you.